Okay, hello everyone, welcome to Rajasthan Adda247। मैं सोनिया चहल आप सभी का स्वागत करती हूं। तो भाई क्या करने वाले हैं आज हम? देखो, मैंने आपको लास्ट क्लास में एल्गी fungi करा चुकी हूं। आज हम करने वाले हैं ब्रायोफाइट्स के बारे में, जहां से एक प्रश्न आपको देखने को मिल ही जाएगा, एक से दो प्रश्न मैं आपको कहूंगी, ठीक है। Hello everyone, hello, how are you all. तो भाई अगर मैं शुरू करूं आपके ब्रायोफाइटा से, तो आपके ब्रायोफाइटा को एक स्पेशल जो है किंगडम दिया जाता है, और वो स्पेशल किंगडम क्यों दिया जाता है उसके बारे में हम बात कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि ब्रायोफाइटा क्या है आपके, ब्रायोफाइटा क्या है भैया आपके, नम इलाकों में और छायादार क्षेत्रों में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? नम इलाके और आपके छायादार क्षेत्रों में पाया जाते हैं। और इनको हम क्या कहते हैं? ब्रायोफाइटा को पादप जगत के स्थलचर भी कहते हैं, जिसको आप इंग्लिश में कहते हो एम्फीबियंस। क्या कहते हो भैया आप इंग्लिश में इसको? एम्फीबियंस कहते हैं। SK factual, hello, how are you all. तो मैं देख लेती हूँ एक बार क्या मेरा ये सही चल रहा है। ओके, इनको स्थलचर क्यों कहा जाता है? पहली बात तो ये कि अम, एम्फीबियंस को क्या चाहिए रहने के लिए? पानी। इनको भी क्या चाहिए? पानी। तो इसको हम कहेंगे एम्फीबियन। क्या कहेंगे इसको हम? एम्फीबियन भैया कह देंगे, ठीक है। चलो एक बार पेन चेंज कर लेते हैं फटाफट से। हाँ ये अच्छा है, येलो, ये बढ़िया जाएगा। चलो हाँ, तो उसी के साथ अगर मैं बात करूं, उसी के साथ अगर मैं बात करूं कि देखो एम्फीबियंस की मैंने कही है, जल स्थलचर की बात की है, एम्फीबियंस की बात कही है। कहाँ है एम्फीबियंस? यहाँ पे ये रहा। एम्फीबियंस आपके जैसे कि मेंढक, मेंढक आपका धरती पे भी रहता है, पानी में भी रहता है, ठीक वैसे ही आपके ब्रायोफाइट होते हैं, ये धरती पे भी रह सकते हैं और आपका पानी में भी रह सकते हैं, ठीक है। क्यों रह सकते हैं? क्योंकि भाई सारा का सारा जीवन इसी के ऊपर डिपेंडेंट है इनका। परंतु ये कभी भी परंतु ये कभी भी जल के बिना नहीं रह सकते हैं। क्यों नहीं रह सकते हैं? क्योंकि इनका जनन लैंगिक जनन के लिए जल पर ही ये क्या करते हैं, निर्भर करते हैं, ठीक है। क्योंकि भैया आपके ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए किसके ऊपर डिपेंड करते हैं भाई? वाटर के ऊपर। Water for sexual reproduction. आप कहोगे मैडम वाटर से कैसे हो सकता है? बेटा हो सकता है, इस तरह से हो सकता है कि आपका जो मेल वाले हैं, ठीक है, मेल वाले जो गैमीट होंगे वो फीमेल तक जाएगा कैसे? पानी की मदद से, उसमें तैर के, ठीक है। तो भाई चलो ठीक है, अगर बात करूं इनके पाए जाने की, तो ये पाए जाते हैं आपके कहाँ पे? नम सीलन तथा छायादार स्थानों पर, ठीक है, यानी कि डैम्प, ह्यूमिड और आपके शेडेड लोकेलिटीज में आपको ये मिलते हैं, ठीक है। इनकी अगर बात करूं, इंपॉर्टेंट रोल होता है किस चीज में? प्लांट सक्सेशन में, बेयर रॉक एंड सॉइल। अब इस चीज का मतलब क्या है मैं बता देती हूँ।
इस चीज का अर्थात है कि आपके धरती पर ये बहुत ज्यादा पाए जाते हैं। आपके जो ब्रायोफाइट्स इसमें मोसेस होते हैं, लीवर वर्ट्स होते हैं, वो जमीन पे उगे रहते हैं, ठीक है, मिट्टी को होल्ड करके रखते हैं, अपरदन नहीं होने देते, उसको जाने नहीं देते, ठीक है, इसीलिए आपका ये इंपॉर्टेंट भी है। Good evening Khushi, good evening बेटू, ठीक है। चलो इसी के साथ आगे चलते हैं। आगे क्या कहा है, अगर इनकी बात की गई है अब किस चीज की, बॉडी की, काय की। तो अगर काय की बात करूं तो जैसे शैवाल आपकी चपटी थी, ठीक है, परंतु यहाँ पे, यहाँ पे ऐसे चपटा चपटा सा नहीं होता है। यहाँ पे आपका जो प्लांट है वो तीन चीजों में डिवाइड हुआ हो रखा होता है, मूल, तना और पत्ती, ठीक है। अरे नहीं होता है, ये तो मैंने क्या ही बोल दिया, सही बोला मैंने। देखो मैंने कहा है कि आपकी जो शैवाल होती है, शैवाल की अपेक्षा अधिक विभेदित होती है, यानी कि शैवाल तो बिल्कुल ही चपटी होती है, बिल्कुल ही चपटी होती है आपकी, ठीक है। परंतु इस थैलस होता है वो कैसा होता है, थोड़ा शान अथवा यानी कि सीधा सीधा सा होता है, ठीक है। आपके एल्गी के कंपैरेटिवली थोड़ा सा अच्छे से you know straight सा होता है, ठीक है। अगर बात करूं इसके कोशिका की तो ये आपकी कैसे हो सकती है, एक कोशिकीय भी होती है और बहुकोशिकीय भी होती है। अगर मैं बात करूं इसके जुड़े होने के सबस्ट्रेटम से कैसे जुड़ती है, तो वो आपके होते हैं यहाँ पे राइजोम। क्या होते हैं, राइजोम, जिसको आप कहते हैं मुलब। इसके रियल वाले मूल तना और पत्तियां नहीं होती हैं, का पत्ती सम, तने का तने सम होता है, यानी कि डिवाइड फिर भी होते हैं पर कम डिवाइड होते हैं। डिवाइड होता है परंतु कम उसमें डिवाइड होते हैं, इतनी अच्छे से नहीं होती कि मैं आपके कैसे अगुणित युगम उत्पन्न करते हैं। अगुणित का मतलब एक सिंगल एन वाले, कैसे वाले आपके एन वाले, सिंगल एन वाले, जिसको आप क्या कहते हो, ऐसे एन। हम्म, अगर मैं बात करूं आपके किस चीज की, भाई आपके क्या करते थे, हाँ युगम उत्पन्न करते थे, ठीक है, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, युग्म को भिद कहा जाता है। क्या कहा जाता है, युग्म को भिद कहा जाता है। अगर ब्रायोफाइट के लैंगिक अंगों की बात करूं तो लैंगिक किसके कैसे होते हैं, बहुकोशिकीय होते हैं। कैसे होते हैं भाई इसके अंग, बहुकोशिकीय अंग होते हैं। नर लैंगिक अंग को आप क्या कहते हैं, पुधानी कहते हैं, ठीक है, जो कि द्विकशाभिक पुमंग उत्पन्न करता है। क्या उत्पन्न करता है भाई, द्विकशाभिक उपंग पुमंग, पुमंग, यानी द्विकशाभिक दो फ्लैजिला वहां पे होंगे, ठीक है। अगर मैं बात करूं आपकी फीमेल की, उसको हम क्या कहते हैं, स्त्रीधानी कहते हैं। और ये क्या उत्पन्न करती है भाई आपकी, ये उत्पन्न करती है एक अंडे को। क्या करती है, एक अंडे को उत्पन्न करती है। और इसका आकार कैसा होता है स्त्रीधानी का, फ्लास्क के आकार की ये होती है। किसके आकार की होती है, फ्लास्क। फ्लास्क देखा है कैसा होता है, कुछ इस प्रकार का होता है ऐसा, ऐसा, ये फ्लास्क कुछ इस प्रकार का होता है आपका, ठीक है, ध्यान रहेगा सबको। चलो ठीक है, आपका जो पुमंग है वो पानी में छोड़ दिया जाता है, यही बात मैंने कही थी, पानी में छोड़ दिया जाता है, और ये आपके स्त्री धानी के संपर्क में आते ही और अंडे से संगलित हो जाता है। यानी कि मैंने यही तो बात आपको शुरू में कही थी कि आपका मेल वाला गैमेट है, तैर के जाएगा पानी में फीमेल के पास, और क्या बना लेगा आपका, बाद में अंडे से फ्यूज कर जाएगा, और फिर क्या बन जाएगा भैया आपका, युग्मनज बन जाएगा। क्या बन जाएगा आपका, युग्मनज बन जाएगा। परंतु ये युग्मनज आपका थोड़ी देर तक एक स्टेज में रहता है जिसको आप कहते हो स्पोरोफिटिक स्टेज। क्या कहते हो आप, स्पोरोफिटिक स्टेज कहते हो। हेलो मनीषा, ठीक है भैया, तो युग्मनज आपका हो जाएगा जो कैसा होता है आपका, स्पोरोफिटिक। अब यहाँ पे एक बात बताओ, एक मेल था एक फीमेल थे, दोनों एन एन थे, अब दोनों मिले तो टू एन रिजल्ट आएगा, तो आपका जो यहाँ पे युग्मनज बना है ये टू एन होगा, टू एन होगा ना, तो ये टू एन आपका स्पोरोफिटिक स्टेज कहलाती है। क्या कहलाती है, स्पोरोफिटिक स्टेज कहलाती है, और ये कुछ समय के लिए आपकी रहती है। तो यही बात यहाँ पे कहा गया है कि युग्मनज बनता है, परंतु युग्मनज में तुरंत न्यूनीकरण विभाजन नहीं होता है, क्योंकि बात हो रही है लैंगिक प्रजनन की, तो मियोसिस तो होगा आपका, आपका न्यूनीकरण विभाजन तो होगा, परंतु सडन नहीं होता है कि अभी के अभी तो यहाँ पे फ्यूजन हुआ था, अभी स्पोरोफिटिक बॉडी बनी थी, अभी वहां पे क्या हो गया, विभाजन हो गया, ऐसे नहीं होता है, थोड़ा रुक के होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, बहुकोशिकीय, क्या बन रहा है भाई, बहुकोशिकीय बीजाणु उद्भिद बनता है, यानी कि स्पोरोफाइट। यही चीज तो मैंने कही कि स्पोरोफाइट बनता है, बीजाणु उद्भिद बनता है, ठीक है। अब जो आपके स्पोरोफाइट होते हैं ये आपके फ्री लिविंग नहीं होते हैं, मुक्त जीवी नहीं होते हैं। अब मेरा मुक्त जीवी से अर्थात क्या है, मुक्त जीवी का अर्थात होता है कि खुद के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होते हैं, ठीक है, किसी और के ऊपर डिपेंडेंट होते, किसी और के ऊपर निर्भर होते हैं अपने पालन पोषण के लिए। गुड इवनिंग भाई मोहित, गुड इवनिंग, ठीक है। साथ में अगर मैं बात करूं ये स्पोरोफाइट की, तो ये स्पोरोफाइट आपका कैसा होता है, प्रकाश संश्लेषी युग्म युग्म को भिद से जुड़ा हुआ होता है। ये खुद नहीं कर रहा है, ये इससे जुड़ा हुआ होता है जो कि प्रकाश संश्लेषी होता है, ठीक है। और आपके इस युग्म को भिद से ही अपना क्या करता है, पोषण प्राप्त करता है, ठीक है। फिर थोड़ी देर बाद आपका स्पोरोफाइट जो है, स्पोरोफाइट की कुछ कोशिकाएं क्या करेंगी, न्यूनीकरण विभाजन करेंगी। न्यूनीकरण विभाजन अर्थात के टू एन से वापस एन हो जाएंगी, अर्धसूत्री विभाजन हो जाएगा, जिससे आपके अगुणित बीजाणु अंकुरित होकर युग्मकोद्भिद में विकसित हो जाते हैं। यानी कि क्या था पहले, पहले आपका युग्मकोद्भिद था, ठीक है, क्या था भाई आपका पहले, युग्मकोद्भिद था। अब आपको पता है युग्मकोद्भिद क्या था, युग्मकोद्भिद थे आपके युग्मक, यानी कि जो गैमीट्स बने थे यहाँ पे, जो गैमीट्स बने थे, ठीक है। अब वो गैमीट्स दोनों मेल फीमेल वाले फ्यूज हो गए, क्या बन गया आपका भाई, युग्मनज बन गया।
क्या बन गया था आपका? युग्मनज बन गया था। अब वो युग्मनज जो है आपका क्या करेगा, क्या करेगा, एक स्पोरोफिटिक बॉडी का निर्माण करेगा, जिसके अंदर क्या होगा भाई, मियोसिस होगा, अर्धसूत्री विभाजन होगा। फिर उससे आपके जो गैमेट्स आगे बनेंगे, स्पोर जो बनेंगे, वो वापस से हैप्लोइड हो जाएंगे। यानी कि कहानी कहां से कहां शुरू हुई थी, अगर मैं आपको बताऊं एक सीधे सीधे शब्दों में, तो भाई आपकी कुछ कहानी ऐसे शुरू हुई थी कि पहले फेल, अरे अरे दूसरा पेन यूज करती हूँ, पहले आपका एन था, ठीक है, ये मेल वाला था यानी नर वाला था, इधर आपका फीमेल वाला था, मादा वाला इधर कर लो, ठीक है, ये दोनों मिले, इन्होंने टू एन बना दिया। अब यहाँ पे स्पोरोफिटिक स्टेज है आपकी, स्पोरोफिटिक अवस्था ये कुछ देर तक तो रही, उसके बाद इसके अंदर क्या हो गया आपका, न्यूनीकरण विभाजन हो गया। न्यूनीकरण विभाजन से ये आपका किस चीज में बदल गई, एन में बदल गई। वापिस से यहाँ पे किस तरह के बन जाएंगे, चार एन वाले स्पोर बन जाएंगे, बन जाएंगे। ये मैंने अभी तक आपको कहा है। चलो इंग्लिश वालों आ जाते हैं, आप लोगों पे आ जाते हैं। क्या कहा है मैंने अभी तक भैया? मैंने बस इतना सा ही कहा है कि जो प्लांट बॉडी होती है ब्रायोफाइट की, वो ज्यादा डिफरेंशिएटेड होती है अगर मैं कंपेयर करूं एल्गी से तो, ठीक है, उसके कंपैरिजन में ज्यादा डिफरेंशिएटेड होती है। गुड इवनिंग दीपिका, ठीक है, परंतु ये भी थैलस लाइक ही होती है, प्रोस्ट्रेट होती है और इरेक्ट होती है, ठीक है। अगर आपकी किससे अटैच होती है, आपकी सबस्ट्रेटम से अटैच होती है, किससे अटैच होती है, सबस्ट्रेटम से अटैच होती है, और किसके द्वारा, राइजोइड के द्वारा। अब ये राइजोइड आपके यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं और मल्टीसेलुलर भी हो सकते हैं। इनके अंदर ट्रू रूट नहीं होती है, ट्रू स्टेम नहीं होती है, ट्रू लीव्स नहीं होती है, परंतु इनके अंदर क्या होता है, root like, leaf like, stem like structure होता है, ठीक है। इसकी जो मेन प्लांट बॉडी है वो कैसी होती है, हैप्लोइड होती है। ये पेपर में पूछा जाता है आपका कि ब्रायोफाइटा की काय कैसी होती है, अगुणित होती है, हैप्लोइड होती है, ठीक है। और ये हैप्लोइड वाला पोर्शन जो है गैमेटोफिटिक स्टेज इसको बोलते हैं हम साथ में। कौन सी स्टेज बोलते हैं इसको हम, गैमेटोफिटिक स्टेज कहते हैं आपकी हैप्लोइड होने को। और ये आपकी प्रभावी होती है, है ना, आपकी डोमिनेंट होती है। आपसे पूछा जा सकता है इस कर, ऐसे करके कि कौन सी अवस्था आपके ब्रायोफाइट में डोमिनेंट होती है, प्रभावी होती है, तो आप कहोगे गैमेटोफिटिक यानी कि हैप्लोइड वाली, ठीक है। तो आपके जो आपके ब्रायोफाइट हैं ये क्या प्रोड्यूस करेंगे, गैमीट प्रोड्यूस करेंगे, और उन गैमीट को हम क्या कहेंगे, गैमीटोफाइट कहेंगे, ठीक है। अगर मैं बात करूं इसके सेक्स ऑर्गन्स की, तो सेक्स ऑर्गन्स इसके कैसे होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं। कैसे होंगे, मल्टी सेलुलर होंगे भैया, ठीक है। अगर बात करूं मैं आपके मेल सेक्स ऑर्गन की, तो उसको कहा जाता है एंथ्रीडियम। आपको ये याद रखना है क्योंकि ये नाम पूछे जाते हैं, ठीक है। और जो एंथ्रीडियम है ये प्रोड्यूस क्या करते हैं, ये प्रोड्यूस करते हैं भाई आपका हैं, क्या प्रोड्यूस करेंगे? एंथ्रोजोइड को। किसको? एंथ्रोजोइड को ये प्रोड्यूस करेंगे। और ये एंथ्रोजोइड क्या होते हैं? फ्लैजिलेटेड होते हैं, यानी कि उनके अंदर कशाभिक प्रेजेंट होंगे जिससे वो तैर पाए। तैरेंगे किससे, है ना। और फीमेल वाला जो सेक्स ऑर्गन होता है उसको ये कहते हैं आर्चेगोनियम। और आर्चेगोनियम आपका फ्लास्क जैसा होता है। कैसा होता है? फ्लास्क जैसा होता है। और फ्लास्क जैसे के अंदर आ जाता है एंथ्रोजोइड और उसके बाद ये फ्यूज करते हैं। तो एंथ्रोजोइड जो है आपका मेल वाला है, कहाँ होता है भाई? पानी के अंदर जाता है, फिर वहां से क्या आता है? आर्चेगोनियम के कांटेक्ट में आता है, उसके बाद एंथ्रोजोइड फ्यूज करता है किसके साथ भाई? एग के साथ, और प्रोड्यूस करता है जाइगोट। अब जो जाइगोट है उसके अंदर एकदम से रिडक्शनल डिवीजन नहीं होती है, ठीक है, एकदम से आपका वहां पे मियोसिस नहीं होता। देखो लिखा do not undergo reduction division, ठीक है। They produce a multi cellular body called sporophyte, यानी कि वो एक बॉडी का निर्माण करेंगे जिसको आप क्या कहोगे? स्पोरोफाइट। अब इस स्पोरोफाइट में मियोसिस होगा, ठीक है। तो भाई स्पोरोफाइट जो आपकी कैसी नहीं होगी? फ्री लिविंग नहीं होगी, परंतु आपका फोटोसिंथेटिक गैमेटोफाइट से अटैच होगी और वहां से आपका नरिशमेंट लेगी, ठीक है। कुछ कोशिकाएं आपकी स्पोरोफाइट की रिडक्शन डिवीजन में जाएंगी, यानी मियोसिस में जाएंगी, और कैसे स्पोर प्रोड्यूस करेंगी? हैप्लोइड स्पोर प्रोड्यूस करेंगी, ठीक है। उसके बाद आपके स्पोर जो वो बनेंगे वो आपके गैमेटोफाइट को बना देंगे, ठीक है। ये मैंने कहा है, ध्यान है सबको। प्रवीणा राउत, गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग। ये जो यहाँ पे करा रही हूं ना बेटा, इधर से ही प्रश्न आएंगे, यहां से प्रश्न आपका अब आएगा किस चीज पे। मैंने एक क्वेश्चन बताया है कि प्लांट बॉडी कौन सी बॉडी कौन सी प्रभावी है, इससे आपका प्रश्न बनेगा। सभी बच्चे ध्यान देंगे किससे प्रश्न बनेगा, कौन सी प्लांट बॉडी प्रभावी है, इससे आपका प्रश्न बनता है। साथ में इनके नाम पूछे जाते हैं, एंथ्रीडियम और आर्चेगोनियम, आपका पुमंग और आपका स्त्री स्त्रीधानी, ये पूछे जाते हैं आपसे। याद कर लेंगे सबके सब बच्चे इस चीज को, प्लीज रिक्वेस्ट है ये आपसे। अगला है कि भाई आपके जो ब्रायोफाइटा है उनका बहुत कम आर्थिक महत्व होता है, चलो ठीक है कि, लेकिन कुछ आपके मॉस, मॉस ये मांस नहीं है, मॉस इसी का टाइप है, शाकाहारी स्तनधारी आपकी खाना वाने में यूज कर लेते हैं। मैंने आपका एल्गी के अंदर एक बताया था कि सारगैसम करके है ना, जो पीठ के लिए इस्तेमाल होता है। यहाँ पे भी एक चीज है जिसको हम स्फेगनम कहते हैं। क्या कहते हैं? स्फेगनम कहते हैं, जो क्या करती है? पीठ प्रदान करती है, ठीक है। इनका उपयोग आपका ईंधन के रूप में किया जाता है और साथ में पैकिंग में भी इस्तेमाल किया जाता है, सजीव पदार्थों को स्थानांतरित करने में, ठीक है। यही कारण है कि ये पानी रोकने की क्षमता इनके अंदर बहुत अधिक होती है, यही चीज उनके अंदर भी थी, ठीक है। अगर बात करूं मैं इसकी आपकी किसकी, मॉसेज की बात करूं, आपके ब्रायोफाइट्स की बात करूं, तो आपके ब्रायोफाइट्स जो हैं कैसे करते हैं भाई, लाइकन समेत सर्वप्रथम ऐसे सजीव हैं जो चट्टानों पर उगते हैं। अब इस बात का अर्थात समझना, इसने क्या कहा है, लाइकन समेत, यानी कि आपकी लाइकन और आपके मोसेस जो है चट्टानों पर उग जाते हैं, ठीक है, थोड़ी थोड़ी सी नमी में उग जाते हैं। उधर कार्बोनिक एसिड सिक्रीट करते हैं। कौन सा एसिड सिक्रीट करते हैं भैया आपका, कार्बोनिक एसिड। कार्बोनिक एसिड ये सिक्रीट करते हैं और उस कार्बोनिक एसिड से आपकी जो पत्थर होगा वो पत्थर क्या हो जाएगा, छोटी छोटी मिट्टी में टूट जाएगा और उसके बाद उस मिट्टी को दूसरे प्लांट्स उगने के लिए इस्तेमाल करते हैं क्योंकि वो मिनरल रिच होती है, ठीक है, खनिज में क्या हो जाती है, प्रचुर हो जाती है, ठीक है भाई, ध्यान रखेंगे सभी बच्चे इस चीज का। यही देखो यहाँ पे कहा गया है, बट वहां पे कार्बोनिक एसिड नहीं बताया था, वो मैंने अपनी तरफ से बताया। हर चीज एनसीईआरटी में भी नहीं मिलेगी, कुछ चीजें ऐसे ज्ञान भी ले लो, है ना, कहीं भी काम आ सकता है। ओके, तो चलो ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया है। और साथ में आपकी क्योंकि जमीन पे फैली रहती है इसीलिए वर्षा की बौछार मृदा को अधिक हानि नहीं पहुंचा पाती है। यही चीज मैंने आपको शुरू में बताई थी, शुरू में बताई थी आपको यही चीज कि किस तरह से वो अपरदन नहीं होने देती है, ठीक है। चलो ठीक है, इंग्लिश वालों देख लो क्या कहा है। मैंने कहा कि कुछ ज्यादा जनरली इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते इकोनॉमिकली, परंतु कुछ मैमल्स है जो हर्बीवोरस होते हैं वो इसको खा लेते हैं, ठीक है। साथ में एक स्पीशीज आपकी स्फेग्नम की, जिसको हम एज अ पीट यूज करते हैं क्योंकि वो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी उनकी बहुत शानदार होती है, ठीक है। साथ में मैंने ये कहा है कि आपकी लाइकन, लाइकन और आपकी मोस क्या होती है, सबसे पहली ऐसी ऑर्गेनिज्म है जो कि आपकी रॉक पे कॉलोनी बना लेती है, रहने लग जाती है, ठीक है। साथ में ये आपका क्या करती है, आपके रॉक को डीकंपोज कर देती है और क्या बना देती है, substratum straight for the growth of higher plants, यानी दूसरे जो हायर प्लांट्स होंगे उनकी ग्रोथ के लिए उसको सूटेबल बना देगी, ठीक है। उसके बाद आपके जो ब्रायोफाइट्स होते हैं वो दो हिस्सों में डिवाइड होते हैं, एक आपके लीवर वर्ट्स, एक आपके मोसिस। तो हम सबसे पहले बात करेंगे किसकी, लीवर वर्ट्स की बात कर लेंगे। अगर मैं लीवर वर्ट्स की बात करूं तो लीवर वर्ट्स में और मोसिस में थोड़ा डिफरेंस है, याद रखना, ठीक है। लीवर वर्ट्स आपके देखो छाया में तो वो भी होंगे, छाया में ये भी होंगे, नमी में ये भी होंगे, नमी में वो भी होंगे, ठीक है। नदी के किनारे, दलदले स्थानों पे, गीली मिट्टी, पेड़ों की छाल आदि पर ये उगते हैं आपके लीवर वर्ट्स, ठीक है। इनकी पादप काय थैलासाभ होती है, जैसे कि मार्केंशिया, ये ये नोट करने लायक चीज है। इनकी बॉडी अलग अलग होती है दोनों की, ठीक है। उसके बाद अगर थैलस की बात करूं तो वो आपका पृष्ठाधर होते हैं, ठीक है, बिल्कुल चिपके रहते हैं। किस कैसा होता है, बिल्कुल अधतर बिल्कुल चिपके रहते हैं। पत्तीदार सदस्यों में पत्तियों की तरह छोटी छोटी संरचनाएं होती हैं जो तने की तरह संरचना दो कतारों में होती है। चलो छोड़ो, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, आ जाओ इधर इंग्लिश में कैसे होते भी, कैसे जगह पे ग्रो करते हैं, मॉइस्ट सेडी हैबिटेट में ग्रो करते हैं, जैसे कि आपका बैंक ऑफ रिवर, ठीक है, marshy ground, damp soil, bark of tree, ठीक है, डैम्प इन वुड्स।
आपकी जो लीवर वर्ट्स की बॉडी होती है वो कैसी होती है, थैलोइड होती है। एग्जाम्पल के लिए मार्केंशिया। अगर मैं थैलस की बात करूं तो थैलस आपका डोर्सी वेंट्रल होता है, ठीक, नीचे की तरफ ऐसे फैला हुआ होता है, क्लोजली एप्रेस्ड होता है, ठीक है, सबस्ट्रेटम से बहुत पास में जुड़ा हुआ होता है। लीफ लाइक मेंबर्स होते हैं इनमें, जिसमें पतले पतले पत्तियों जैसी क्या होते हैं वहां पे अपेंडेज होती हैं। जैसे कि अगर मैं दिखाऊं तो ये, ये आपका पत्तीनुमा है, ये क्या है आपका भाई, ये क्या है आपका, ये है आपका लीवर वर्ट, और ये आपका है कौन सा, मार्केंशिया, ये क्या है आपका मार्केंशिया, ठीक है। चलो अगर मैं आपके लीवर वर्ट की बात करूं तो लैंगिक जनन के लिए आपका क्या होता है यहाँ पे, विखंडन होता है तथा अविशिष्ट संरचना जैसे कि गैमा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये गैमा बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी, इंपॉर्टेंट गैमा, गैमा पेपर में पूछी जाएगी, याद रखना इस चीज को, ठीक है। गैमा आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है। गैमा अगर मैं यहां दिखाऊं तो अरे अरे दादा, ये इधर ये आपके गैमा, ये देखो, ये यानी एक पत्ती के ऊपर ही ऐसे ना कटोरी सी हो जाती हैं, और ये कटोरी सी फिर बाद में इन पत्ती जैसी बन जाती हैं, है ना, बड़ी दूसरी एक ऐसी चीज बन जाएगी, सेम चीज इसी जीव के जैसी, ठीक है। इसको आप क्या कहते हैं, गैमा कप कहते हैं। और ये आपकी कहाँ पे कैसे में प्रेजेंट होती है, ध्यान रखना भाई, कैसा होता है यहाँ पे, अलैंगिक जनन में ये बनती है आपके, और किसमें बनती हैं आपकी भैया, ब्रायोफाइटा में बनती है, ब्रायो में, लीवर वर्ट में। इस चीज को ध्यान रखेंगे, ये पेपर में पूछा जाता है, गैमा बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गैमा क्या है, हरी बहुकोशिकीय अलैंगिक कली है, यही बोला है ना मैंने भी। ये छोटे छोटे पात्र यानी कि जैमा कप में स्थित होती है, एक ऐसे कप लाइक होती है, ऐसे ऐसे कप होगा, इस कप में ऐसे अंदर की तरफ ऐसे होती है, ठीक है। अगर मैं दिखाऊं इसको मैं नॉर्मली, अरे ये ऐसा होगा, ये गैमा कप हो गया, यहाँ पे जैमाज होंगे, यहाँ पे जैमाज होंगे, ये ऐसे, ये गैमाज हो गए यहाँ पे, ठीक है। ये इस तरह से अरेंज होते हैं आपके। और यहाँ पे आपकी क्या हो जाती है, नीचे पत्ती हो जाती है, नीचे आपकी यहाँ पे पत्ती हो जाती है, ये आपको पत्ती है भाई नीचे, ये पत्ती है, पत्ती पे लगा हुआ है ये सारा का सारा, ठीक है। कुछ इस तरह से ये आपके होते हैं, तो सभी बच्चे ध्यान दे लेंगे इस चीज पे। गैमा कप जो कि आपके बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये अपने पैतृक पादप से अलग हो जाती हैं, कब हो जाती हैं, और इसमें एक नया पादप उग जाता है, ठीक है। यही चीज मैंने कही है। तभी आपकी कैसी हो जाएंगी, मैच्योर हो जाएंगी, मैच्योर होने के बाद आपकी वहां से टूट के नए पौधे में उग जाएंगी, ठीक है। परंतु लैंगिक जनन के दौरान नर व मादा लैंगिक अंग या तो उसी थैलस पर अथवा दूसरे थैलस पर बनते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखो तो ये आपका क्या है, ये आपका क्या है, ये आपका लैंगिक जनन वाले अंग है, लैंगिक जनन वाले अंग है। या तो आपका क्या होगा, इसी थैलस में मेल फीमेल होगा, या फिर दो अलग अलग थैलस में मेल फीमेल होगा, रिप्रोडक्शन ऐसे होगा लैंगिक का, ठीक है। हाँ, लीफ की तरह स्ट्रक्चर होता है हितेश। आगे चलते हैं, तब दोनों आपके मेल फीमेल बन जाते हैं तो वहां पर आपका क्या बनता है भैया, क्या बनेगा, स्पोरोफाइट बनेगा। क्या बनेगा, स्पोरोफाइट बनेगा। स्पोरोफाइट में क्या बनेगा भाई, एक पाद, सीटा और कैप्सूल आपका बन जाएगा, जिसको आप क्या कहते हैं, मार्केंशिया, ठीक है। आपके वहां पे क्या हो जाएगा बाद में, स्पोरोफाइट बनने के बाद वही सेम चीज मियोसिस होगा, मियोसिस से आपके स्पोर बन जाएंगे, ठीक है। स्पोर से आपका अंकुरण होके पूरा का पूरा मुक्त जीवी युग्म को भिद बन जाता है, ठीक है। ये सभी बच्चे क्या रखेंगे, ध्यान करेंगे, ठीक है। इसके साथ अगर इंग्लिश में कहूं तो मैं यही कहूंगी कि असेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है आपके लीवर वर्ड्स में, फ्रेगमेंटेशन से होता है, या फिर आपके किससे, गैमा से होता है, जिसको आप गैमा भी कहोगे। और ये गैमा कहाँ प्रेजेंट होते हैं आपके, गैमा कप में प्रेजेंट होते हैं, जो कि मल्टी सेलुलर असेक्सुअल बड्स होते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं आपकी गैमा कप्स की, तो आपका होगा क्या कि आपका एक गैमा जो है गैमा कप में बड़ा हो जाएगा, तब ये बड़ा हो जाएगा तो आपका पत्ती से टूट जाएगा, पत्ती से टूट के फिर एक बड़ा ही प्लांट दूसरा बना लेगा, ठीक है। आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मेल और फीमेल जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं, या तो वो एक ही पे प्रेजेंट होंगे, या तो एक पे प्रेजेंट होंगे, या फिर डिफरेंट थैलस पे प्रेजेंट होंगे, ठीक है। उसके बाद आपका स्पोरोफाइट बनेगा, और स्पोरोफाइट आपका किस चीज में डिफरेंशिएट हो जाता है, फुट, सीटा और कैप्सूल में, ठीक है। फिर वहां पे कैप्सूल के अंदर मियोसिस होता है, जहां से आपके स्पोर बनते हैं, ठीक है। फिर ये स्पोर आपके क्या बना लेंगे, दोबारा से फ्री लिविंग गैमेटोफाइट बना देंगे। फिर ये गैमेटोफाइट आपके दोबारा से वही चक्कर चालू कर देंगे, ठीक है। फीमेल के साथ मिलेंगे, जाइगोट बनाएंगे, जाइगोट से स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट से फिर अगाना दोबारा स्पोर आपके बनेंगे, सेम चीज रहेगा। यानी फिर आपका दूसरा टाइप आ जाता है यहाँ पे, जिसको आप कहते हैं मोस, जिसको आप क्या कहते हैं भैया, मोस कहते हैं। अगर मोस की मैं बात करूं तो इसकी प्रभावी अवस्था कौन सी होती है, युग्मकोभिद होती है, ठीक है। इसकी दो अवस्थाएं होती हैं मेनली, मोस जो है दो अवस्थाओं में होता है। एक होता है प्रथम आपका तंतु, कौन सी होती है पहली आपकी तंतु, ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट इसकी दोनों स्टेज, ठीक है। एक तो होती है तंतु जिसमें स्पोर आप, जिसमें स्पोर से ही बनता है, मतलब एक तरह से ये कह दो कि आपने बीज डाल दिया है, अब उस बीज को जर्मिनेशन होना है, उसको अंकुरण होना है, तो वो अंकुरण होना जो है वो अंकुरण होना प्रथम तंतु है। उसके बाद तब वो अंकुरित होके पूरे पादप में बदल जाएगा तो आप उसको दूसरी स्टेज कहोगे, ठीक है। तो फिर इसके बाद क्या लिखा है जरा देखें कि यह विसर्पी, हरा, शाखित और तंतुमयी होता है, ठीक है। इसकी दूसरी अवस्था पत्ती की तरह होती है, क्या इसकी तरह, पत्ती की तरह, जो प्रथम तंतु से पार्श्वली पार्श्वी कली के रूप में उत्पन्न होता है, ठीक है। यह एक सीधा पतला सा तना होता है, सीधा पतला सा तना होता है।
जिस पर सर्पिल रूप से पत्तियां लगी रहती हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं तो मैं कुछ इस तरह से आपको दिखाऊंगी। अरे कहाँ गए मोस, इधर यहाँ पे अगर आप देखें तो इस चीज की यहाँ पे बात हुई है कि आपकी पत्तियां इधर कैसे स्पाइरली अरेंज्ड होती है, आपकी कैसी अरेंज होती है, स्पाइरली अरेंज होती हैं। ठीक है, चलो वापस चलो वहीं पे एक बार। ओके, ये ये हो गया। आगे चलते हैं इंग्लिश वाले पे। भाई मैंने मोस के लिए बस इतना सा कहा है कि मोस जो है इसकी प्री डोमिनेटिंग स्टेज कौन सी होती है, गैमेटोफाइट वाली होती है। अगर मैं गैमेटोफाइट की स्टेज की बात करूं तो यहाँ पे दो स्टेज होगी, एक पहली प्रोटोनीमा जिसको हिंदी में तंतु कहा, आपने एक इसके जैसा वर्ड सुना होगा, एक और एक चीज सुनी होगी यहाँ पे प्रोथैलस करके, वो प्रोथैलस टेरिडोफाइट में होता है, परंतु प्रोटोनीमा किसमें होता है, किसमें होता है प्रोटोनीमा आपका ब्रायोफाइट में, किसमें होगा, ब्रायोफाइट में। ठीक है, प्रोटोनीमा स्टेज में ये आपका डेवलप हो जाएगा कहां से, स्पोर से। ठीक है, ये आपका क्रीपिंग, ग्रीन और ब्रांच्ड फिलामेंटस स्टेज होती है। उसके बाद सेकंड स्टेज में आपकी पत्तियां वहां पे उग जाती है, जिसको आप कहते हो लीफी स्टेज। क्या कहते हो, लीफी स्टेज। ठीक है, जो बाद में कहां से बनती है, आपके सेकेंडरी प्रोटोनीमा से बनती है। ये आपकी किस चीज से कंटेन होती है, क्या क्या इनके अंदर होता है, तो इसके अंदर सिलेंडर होता है, सिलेंडर एक्सिस होता है, जिसके ऊपर स्पाइरली अरेंज्ड पत्तियां होती हैं, यानी कि लीव्स होती हैं, जमीन से जुड़े हुए होते हैं, किसके द्वारा, आपके राइजोइड के द्वारा। इस स्टेज पे सेक्स ऑर्गन्स आपके आ जाते हैं, यानी कि आपके सेकंड वाली स्टेज यहाँ पे चल रही है। नमस्ते भाई, नमस्ते। ठीक है, अगला आप इधर देखो तो इधर देखो ये आपका सीटा हो जाता है। पहली स्टेज आपकी होती है उसमें ये तंतु सा निकलता है, बस ये वाला है ना। तब सेकेंड स्टेज में आपकी ये पत्तियां निकल जाएंगी और आपका इधर सीटा अच्छे से डेवलप हो जाएगा। ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं ये आपका बिल्कुल सही एग्जाम्पल है, ये आपका फ्यूनेरिया है, ये आपका स्फेग्नम है। ठीक है, अगले अग पे चले तो भी आगे क्या लिख रखा है कि मोस में कायिकीय जनन द्वितीय प्रथम तंतु के विखंडन तथा मुकुलन द्वारा होता है। कायिकीय जनन किसके द्वारा होगा, जो प्रथम तंतु होगा ना, प्रोटोनीमा स्टेज होगी, उसके विखंडन और मुकुलन द्वारा होगा। ठीक है, लैंगिक जनन में क्या होगा आपका, अंग पुधानी तथा स्त्रीधानी पत्तीदार प्रहरों की चोटी पर स्थित होते हैं। ठीक है, बाद में कह रहा है कि निषेचन के बाद युग्मनज से स्पोरोफाइट विकसित होता है, जो पाद, सीटा और कैप्सूल में विभेदित होता है। ठीक है, अगर मैं मोस की बात करूं तो मोस में आपका स्पोरोफाइट लीवरवर्ट की अपेक्षा अधिक विकसित होता है। ठीक है, कैप्सूल में स्पोर होते हैं, मियोसिस के बाद स्पोर बनते हैं, सेम चीज आ रही है। मोस में स्पोर विकिरण की बहुत विस्तृत प्रणाली होती है, यानी कि बहुत ज्यादा आपके ये फैल जाते हैं स्पोर इसके। ठीक है, इसके सामान्य सदस्य कौन है भाई, फ्यूनेरिया, पोलीट्राइकम और आपका स्फेग्नम। अभी तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है, आपका कई बार दे दिया जाता है फ्यूनेरिया क्या है, बच्चे वहीं पे कंफ्यूज हो जाएंगे, टेरिडोफाइटा है या ब्रायोफाइटा है, आपको ध्यान रख लेना ये ब्रायोफाइटा है, ब्रायोफाइटा में भी मोस वाला रीजन है। ठीक है, ओके, कोई बात नहीं, आ जाएगा भैया, आ जाएगा, क्यों टेंशन ले रहे हो। चलो ठीक है, इंग्लिश मीडियम वाले आ जाओ फटाफट से कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन आपका कैसा होता है मोस में, फ्रेगमेंटेशन से और आपका बडिंग से। और वो बडिंग और फ्रेगमेंटेशन किसकी होती है आपकी, सेकेंडरी प्रोटोनीमा की, ठीक है। उसके बाद अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात की जाए तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इसके सेम ऑर्गन्स हो जाएंगे जिसका शुरू में था, एंथ्रीडिया और आर्चेगोनिया। वो आपके कहां पर होते हैं, जो आपकी पत्ती वाला स्टेज होता है ना, पत्ती वाला स्टेज ये वाला, इसके चोटी पर होती है, इधर ऊपर, इस पत्तियों के ऊपर होगा। ये सीटा जो है मेल फीमेल क्योंकि अलग अलग होंगे तो इस सीटा के अंदर मेल फीमेल चलेगा यहाँ पे, ठीक है, हाँ ओके। तो उसके बाद तब आपका क्या है भाई, कहाँ पे चोटी पे ये दोनों चीजें हैं, मान गए। अब उसके बाद मेल फीमेल बनेंगे, आपका फर्टिलाइजेशन होगा, फर्टिलाइजेशन से जाइगोट बनेगा, जाइगोट किस चीज में बदल जाएगा, स्पोरोफाइट में बदल जाएगा। अब जो स्पोरोफाइट है, स्पोरोफाइट के पास क्या है, फुट सीटा और कैप्सूल है, ठीक है। अब स्पोरोफाइट जो है आपका मोसिस का कैसा हो जाएगा भैया, आपका बहुत ज्यादा विस्तृत होता है as compare to liverwort, ठीक है। उसके बाद जो कैप्सूल होता है, कैप्सूल में होता है आपके स्पोर, और वो स्पोर बना लेते हैं आपके क्या, मियोसिस से। <clears throat> हाँ, स्पोर कैसे बनते हैं भैया आपके, मियोसिस से बनते हैं। उसके बाद जो आपकी मोस है वो कैसी है भाई, इसका बहुत ज्यादा नो एलेबोरेटेड मैकेनिज्म है स्पोर डिस्पर्सल का, बीज फैलाने का। एग्जाम्पल इसके फ्यूनेरिया, पोलिट्राइकम और आपका स्फेग्नम। ये था आपका क्या था, ब्रायोफाइटा। अब आपको चीजें क्या याद रखनी है, पहली चीज, पहली चीज, पहली चीज क्या याद रखोगे, अरे अरे पहली चीज क्या याद रखोगे, अरे अरे हो क्या रहा है, पहली चीज आपको जो याद रखनी है वो ये याद रखनी है भाई, इनको हम कहते हैं एम्फीबियंस, एम्फीबियंस, ठीक है। दूसरी चीज, उसके बाद हम इसको क्या कहते हैं, इसकी प्रभावी अवस्था कौन सी होती है भाई, प्रभावी काय कौन सी होती है आपकी, गैमेटोफिटिक होती है। कौन सी होती है, गैमेटोफिटिक होती है, ठीक है। वहीं पे अगर मैं बात करूं आपकी, मतलब किस तरह से आपकी असेक्सुअल में सेक्सुअल में किस तरह से होता है, तो आपका क्या होता है जनरली कि एक हैप्लोइड होगा मेल वाला, एक हैप्लोइड होगी फीमेल वाली, ठीक है। दोनों मिलेंगे टू एन बनाएंगे। इस टू एन में क्या होगी आगे, मियोसिस। इधर क्या होगी आपके आगे, मियोसिस। इस मियोसिस से यहाँ पे स्पोर बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे, स्पोर बन जाएंगे। ये स्पोर आपके गैमेटोफाइट में दोबारा कर लेंगे, जर्मिनेट हो जाएंगे, ठीक है, यानी यहीं पे आ जाएंगे दोबारा, ठीक है। फिर आपका वही प्रोसेस दोबारा चालू हो जाएगा। ये आपको मेन पढ़ना है। इसके अलावा आप एग्जाम्पल्स याद करेंगे किस तरह से क्या है। अब मैंने आपको लीवर वर्ट में एक चीज बताई थी, यानी कि गैमा कप के बारे में बताया था। किसके बारे में, गैमा कप के बारे में मैंने आपको बताया था किसके अंदर, ये आपका लीवर वर्ट के अंदर, इस इधर से आपका प्रश्न उठता है, ठीक है। वहीं पे मैंने आपका मोसिस से, मोस से एक चीज बताई थी, क्या बताई थी आपको, प्रोटोनीमा स्टेज के बारे में। प्रोटोनीमा आपका पूछा जा सकता है मोस में कितनी स्टेज होती है, तो मोस में दो स्टेज होती है, पहली होती है प्रोटोनीमा, दूसरी होती है लीफ वाली, लीफ वाली, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है भाई, इधर से ही आपके पूरे के पूरे प्रश्न जो है बनते हैं, ठीक है। पूरे के पूरे प्रश्न आपके यहीं से बनेंगे, इसके बाहर नहीं जाएगा कुछ भी। एग्जाम्पल याद कर लेंगे, लीवर वर्ड का कौन सा है, मार्केंशिया है, ठीक है। मोस्का कर लेंगे, उसका कौन सा है, फ्यूनेरिया है, स्पेगनम है आपका। ये सब चीजें आप याद करेंगे, ये आपके पेपर में पूछे जाएंगे। और ये याद रखना है कि आपका ब्रायोफाइट के अंदर है। ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट आपका थोड़ा बहुत कंफ्यूजिंग है, पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो भाई साथ में मैं आपको बताना चाहूंगी कि आपकी यहाँ पे सेल चली हुई है, ठीक है। आप कोर्स को बाय कर सकते हैं आज, ठीक है। आपका महापैक जो है, महापैक पे आपकी डबल वैलिडिटी सेल है। अगर आप कोड लगाते हैं वाई फोर फोर थ्री आर, वैसे तो आपका महापैक नॉर्मली 2000 से भी ऊपर का होता है, 2500 के आसपास होता है, परंतु आज आपकी महासेल है क्योंकि महीने का एंड है, इसलिए आपको चौदह सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहा है। और महापैक अगर आपने ले लिया तो आपको कोई और कोर्स खरीदने की आवश्यकता नहीं होती, सब उसी से चल जाता है, ठीक है। टेस्ट सीरीज वगैरह सब कुछ चल जाता है। अगर आप एक कोड लगाओगे वाई फोर फोर थ्री आर तो आपको उस पर भी मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। तो सभी बच्चे वीडियो को लाइक कर देंगे भाई, कमेंट करके बताएंगे कैसे थे, साथ में शेयर करेंगे। अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देंगे। तो भाई आज के लिए हम इतना ही करेंगे, कल फिर मिलेंगे आपको एक नए NCERT Show के साथ। मैं भी टाइम थोड़ा बहुत चेंज हो जाए, बट कल फिर मिलेंगे। अभी के लिए tata bye bye and have a nice day. Corona की नई स्ट्रेन आ गई है तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। Bye bye.